Guys, welcome back to my channel. My name is Shweta और कैसे आप सब, उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। सो गाइस, आज की जो वीडियो है वो है एक peachish red colour eye makeup look. You know ये बहुत ही सॉफ्ट सटल मेकअप है जो आप day time, night time, wedding function में you know peachish red, even आप ये येलो साड़ी के साथ भी आप इस makeup look को अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइज़, अगर आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ इस वीडियो को like, share and subscribe to my channel. Please guys, it means a lot to me. और अगर आप लोग ये वीडियो देखना चाहते हैं, ये लुक देखना चाहते हैं कि मैंने ये लुक कैसे अचीव करा है, तो प्लीज़ कीप ऑन वॉचिंग। और हाँ, <clears throat> आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे और मेरे फेसबुक पे ज़रूर फॉलो करें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। So please follow me on there. और without any further ado let's get started with the video.
So guys, हम सबसे पहले अपना स्किन केयर रूटीन फॉलो करते हैं। स्किन केयर में सबसे पहले मैं टोनर का यूज़ कर रही हूँ। टोनर के लिए मैंने यूज़ करा था गुड वाइब्स प्लस का patchouli plus cedarwood fight wrinkles plus sebum control toner, paraben free, cruelty free. Guys, this is the best toner for oily skin. Even आप you know आप टोनर का ज़रूर यूज़ करा करें, उससे क्या होता है आपके पोर्स मिनिमाइज होते हैं और हमारी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड सपल हो जाती है। उसके बाद मैंने यूज़ करा था गुड वाइब्स का grape grape seed skin illuminating face serum. ये भी same no paraben cruelty free product होता है। गुड वाइब्स के प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो हमेशा ही क्रुएल्टी फ्री और पैराबिन फ्री होते हैं, मिनरल ऑयल नहीं होता उसके अंदर। Then मैंने फेस क्रीम के लिए यूज़ करा था गुड वाइब्स का illuminating face cream wine for you know जो हमारे डार्क स्पॉट्स होते हैं ये उसके ऊपर एक्चुअली में वर्क करता है गाइज, एक्चुअली में सीरियसली बहुत अच्छा वर्क करता है। और उसके बाद मैंने यूज़ करा था मामा अर्थ का ultra light Indian sunscreen with carrot seed plus turmeric S P A S P F fifty P A triple plus for sun protection, paraben and silicone free, dermatologically tested for Indian skin, net volume eighty M L. आप सनस्क्रीन का भी ज़रूर यूज़ करा करें। आप सनस्क्रीन किसी भी हालत में आप अपना जो भी स्किन केयर का जो भी रूटीन होता है ना गाइस, प्लीज़ आप लोग उसको फॉलो ज़रूर करा करें। उसके बाद मैंने मेबलिन का बेबी लिप्स से अपने लिप्स को अच्छे से मॉइस्चराइज कर लिया था। और प्राइमर के लिए मैंने यूज़ करा था वेट एंड वाइल्ड का photo focus face primer matte. और आप किसी भी अच्छे you know अच्छे प्रोडक्ट में आप इन्वेस्ट करें। प्राइमर आप ऑयली स्किन वाले हैं तो आप सिलिकॉन बेस पे जा सकते हैं, और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप उस पर you know एक ड्यूई मेकअप पे जा सकते हैं। उसके बाद मैंने अपने फेस को पाँच मिनट का रेस्ट दिया था ये प्राइमर लगाने के बाद। उसके बाद मैंने पाँच मिनट का रेस्ट के बाद मैंने स्किन में अप्लाई करा था लैक्मे नाइन टू फाइव की सीसी कॉम्प्लेक्शन केयर Cream I am in the shade beige all in one instant skin stylish. इसमें भी हमारा S P F thirty P eight double plus है गाइज, और ये भी हमारे you know natural makeup के लिए बहुत अच्छा, डे टू डे मेकअप के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। आप इसके साथ आप जा सकते हैं। कंसीलर में मैंने यूज़ करा था स्विस ब्यूटी का कंसीलर, इसमें मेरा शेड है ज़ीरो टू सैंड सेबल। और ये गाइस ट्रस्ट मी, ये इतना फुल कवरेज कंसीलर है ना, और इसके ओनली एम आर पी है वन नाइन्टी नाइन। और ये मैंने पर्पल से लिया था, पर्पल पे हमेशा ही you know sale चलती रहती है, तो आप उस चीज़ में आप इसको ट्राई कर सकते हैं। आप उसमें इस सेल के टाइम पे आप इसको ले सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छे डिस्काउंट में मिल जाएगा। उसके बाद मैंने अपने अंडर आइज पे इसको अप्लाई करा था, अपने फेस के हाईएस्ट फीचर्स पे इसको अप्लाई करके अच्छे से मैंने डैम ब्यूटी ब्लेंडर से इसको you know blend कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि इसमें कितना अच्छा कवरेज दे रखा है मेरे फेस को, क्योंकि जो हमारी सीसी क्रीम है उसकी भी कवरेज काफ़ी ठीक है, you know light to medium to sheer coverage है हमारी इसकी। और कॉम्पैक्ट के लिए मैंने फिर यूज़ करा था लैक्मे का, लैक्मे एब्सोल्यूट का वेट एंड ड्राई कॉम्पैक्ट, और ये मेरा फेवरेट कॉम्पैक्ट है। मैंने इसका अभी फुल रिव्यू भी करा है, मैं उसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप इसका you know check कर सकते हैं कि आपके लिए, आपके ऑयली स्किन के लिए कैसा रहेगा, ये ड्राई स्किन के लिए कैसा है। तो मैंने इसमें का फुल रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करा था। और उसके बाद मैंने अपना बेस मेकअप को सेट करने के लिए मैंने यूज़ करा था वेट एंड वाइल्ड का photo focus makeup setting spray. और ये you know ये आ, हमारा जो है अफोर्डेबल रेंज में काफ़ी अच्छा।
गाइस अब मैं अपना आई मेकअप स्टार्ट करने जा रही हूँ, तो मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लूँ ताकि आप मेरा आई मेकअप अच्छे से देख सकें। यस, सो सबसे पहले मैंने कलर्स क्वीन की smoky palette 32 colour eye shadow के किट ली है। This is how it looks. और मोव भी है, पिंकिश में भी है, सारे मतलब न्यूट्रल टोन टोन्स हैं। सो, आप day to day you know day to day life में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो और बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में है ये। अराउंड फोर फिफ्टी और फाइव हंड्रेड की रेंज में आपको ये पैलेट आराम से मिल जाएगी। लोकल मार्केट से मैंने परचेज़ करी थी। तो मैं सबसे पहले इसमें से ये वाला शेड ले रही हूँ लाइट कलर का। इसको मैं अपनी पूरी आईलेट पे सेट करूँगी, अपनी आईलेट को। हमें आईलेट को ज़रूर सेट करना चाहिए ताकि कोई भी क्रीज़ हमारी आई आइज़ में you know eyelid पे ना बने। और इससे क्या होता है कि हमारा जो भी आई मेकअप होता है वो बहुत देर तक स्टे करता है। देन उसके बाद मैं ले रही हूँ हल्का सा you know ये जो पिंकिश टोन में जो है, क्योंकि आज मैं पीचिश पिंक कलर का मेकअप करने की सोच रही थी, तो ये वाला जो हमारा पिंक कलर है दिस वन, इसको मैंने अपने ब्रश पे ले लिया और अपने आउटर वी से प्लेस करते हुए अपने क्रीज को सेट करूँगी मैं। आप अपना पूरा टाइम ब्लेंडिंग में पूरा टाइम देगा इस, क्योंकि आप जितने अच्छे से अपने आईज़ का मेकअप करेंगे आपका आई मेकअप उतना ही अच्छा टर्न आउट होगा। आप हल्का हल्का कलर पहले अपने आईज़ पे प्लेस करें, देन उसके बाद you know थोड़ा डार्क पे जाए। आप एकदम ही सारा कलर अपने आईज़ पे डिपॉजिट ना करें, जिससे आपका आई मेकअप पूरा you know पूरा ख़राब हो जाएगा, आपकी पूरी मेहनत ख़राब हो जाएगी, पूरा बेस ख़राब हो जाएगा। अगर आप चाहते हो तो पहले आप आई मेकअप कर ले, देन उसके बाद आप बेस पे जा सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। देन उसके बाद मैं लूँगी हल्का सा, इसी पैलेट में से लूँगी, ये हल्का शिमरी शेड है ये वाला, इस शेड को, इसको भी मैं अपने आईज आईलिड पे you know crease पे सॉरी डिपॉजिट करूँगी, इसको प्लेस करती रहूँगी। गाइज़ ये मैंने अमेज़ोन से भी ब्रशेस का सेट मंगवाया था। इसमें टेन ब्रशेस का सेट है। इसमें फेस ब्रश फेस ब्रश और आई मेकअप के ब्रशेस भी हैं इसमें। तो मैं आज इन्हीं ब्रशेस को यूज़ करूँगी। इनकी क्वालिटी और भी पता चल जाएगा कि किस तरीके से काम करती है, ठीक है। वैसे तो इसके ब्रिसल्स काफ़ी सॉफ्ट हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के लग रहे हैं। सो सो अब मैं गाइज मिस रोज़ की पैलेट ले रही हूँ। ये है Miss Rose professional makeup 18 colour high gloss eye shadows. इसके अंदर थोड़े से you know glossy effect के हमारे आई शेडोज़ हैं, red, purple, orangish, blue, green, black, grey, सारे शेड्स हैं इसके अंदर। तो मैं आज इसी पैलेट को यूज़ करूँगी। और ये जो हमारे आई ब्रश है, इनके हेल्प से मैं इनके डोम शेप का you know blending brush है। तो गाइस अब मैं ये रेड शेड ले रही हूँ। मैं इस रेड शेड को अपने आउटर वी पे प्लेस करूँगी। हमारा जो भी एक्सेस पे प्रोडक्ट होता है उसको हमें you know हल्का सा पैट कर देना चाहिए, जिससे जो भी एक्सेस प्रोडक्ट होता है वो हमारे आई मेकअप को you know spoil ना करे। मैं आउटर वी पे प्लेस कर रही हूँ, हल्का हल्का सा you know अपने क्रीज के ऊपर भी अपने इसको प्लेस कर करती जा रही हूँ। ये ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है। मैं आपको हर वीडियो में कहती हूँ कि आप ब्लेंडिंग जितने अच्छे से करेंगे ना अपना आई मेकअप की, you know आप कलर शेड कुछ मर्ज़ी आप यूज़ करें, बट प्लीज़ ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करें। You know कोई हार्श एजेस आपके आई मेकअप को, आपके आई मेकअप पे दिखना नहीं चाहिए कि आपका कोई दूसरा कलर, सब कुछ आपस में एकदम you know मिलना मिलता जुलता रहना चाहिए, सब कुछ आपस में ब्लेंड होना चाहिए बहुत अच्छे से। सो, अब मैं एक इस टाइप का फ्लैट शेडर ब्रश ले रही हूँ। इसको मैं एक you know new technique की तरफ से तरह से यूज़ करूँगी। अपने ये फिक्सिंग स्प्रे को अपने ब्रश पे डाल रही हूँ।
और उसके बाद मैं ये वाला जो हमारा शेड है कॉपर शेड, दिस वन, इसको यूज़ करूँगी आज मैं। मैंने इससे पहले इस तरीके से कभी अपने आई मेकअप को वो नाइस सी कितने आराम से, वाओ नाइस गाइस, आप ये टेक्निक अप्लाई कर सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से। और ये दोनों के बीच में जो भी हमारी लाइन आ रही है इसके सेट करने के लिए मैं ये वाला शेड वापस से दिस वन, ये वाला जो शेड है इसको लेकर हल्का से जो जॉइंट आ रहा है ना इस पर हल्का हल्का से ना ब्लेंड कर दूंगी ताकि एक ओम्ब्रे इफेक्ट आए हमारे आई आईज पे। दिस वन, इसका ब्रश, और इसी के ब्रश के हेल्प से मैं लाइनर अप्लाई करूँगी। ब्रश के हेल्प से अपने लोअर वाटर लाइन को भी हल्का सा स्मज आउट कर लूँगी। जो शेड इसमें लगा हुआ है ना गाइस, उसी शेड से मैं कर रही हूँ। और काजल के लिए मैं यूज़ करूँगी ब्राउन शेड का काजल। ये काजल मेरा पर्पल का है, kohl eye pencil eye मिगो in the shade in the shade super brown colour, I mean dark brown shade है ये। इसी से मैं अपने आज लोअर वाटर लाइन को टाइट लाइन करूँगी। अब हम मस्कारा की तरफ चलते हैं। मस्कारा के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अपना मेबलिन का the hyper curl waterproof mascara. This is one of the best mascara guys. हमें सबसे पहले ना अपनी आईज़ को नीचे देख के सबसे पहले हमें इस तरीके से मस्कारा को अप्लाई करना चाहिए ताकि जो भी हमारे you know जो आई शेडो का फॉल आउट होता है वो क्लीन हो जाए। देन उसके बाद हमें अपर अपवर्ड डायरेक्शन में, जैसे आप नॉर्मली अपना मस्कारा यूज़ करते हैं आप उस तरीके से यूज़ करें। प्रो ब्लश एंड हाइलाइटर की किट, सेम यही दोनों शेड गाइज <laughs> मेरे फेवरेट शेड्स, इन दोनों को मैंने मिक्स कर लिया और एप्पल ऑफ द चीक्स पे मैं अप्लाई करूँगी।
हाइलाइटर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही सटल हाइलाइटर है गाइज। आज मैं अपने आईब्रोज़ को नेचुरली फिल करूँगी, भी करेंगे हम। आईब्रो किट नहीं होती गाइज, तो हमारे पास आई शेडो किट तो होती है, तो आप उसमें से कोई भी you know अपने आईब्रोज से एक टोन लाइट ही, जैसे ये टोन है मेरा डार्क ब्राउन, मेरे आईब्रोज़ का कलर है, शेड है, तो मैं ये लाइट ब्राउन शेड यूज़ करूँगी। और एंगुलर ब्रश ले हम, दिस वन एंगुलर ब्रश, और उसके हेल्प से हल्का हल्का you know हल्का हल्का सा हम अपने आईब्रोज़ को you know just shape देंगे, ज़्यादा फिल नहीं करेंगे हम अपने आईब्रोज़ को, नहीं तो वो नेचुरल नहीं लगती। और हमें अलग से आईब्रो किट लेने की ज़रूरत भी नहीं है। देखिए कितनी नेचुरली फिल हो गई। लिपस्टिक के लिए यूज़ कर रही हूँ किस ब्यूटी की matte liquid lipstick, I am the shade zero eight, nudish pink colour है ये। और उससे पहले मैं you know जो हमारे लिप्स पे लिप बाम फाउंडेशन वगैरह अप्लाई हो जाता है, उसके लिए मैं एक क्लीन हैंकी या टॉवल कुछ भी लेके आप उन सारे एक्सेस प्रोडक्ट को वाइप ऑफ कर लें। अगर आप चाहते हो तो आप लिप बाम यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे को ज़रूरत नहीं है। इस बिंदी लगाने से एकदम ही लुक चेंज हो जाता है। देखिए इट गाइज, आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को like, share and subscribe to my channel and don't forget to follow me on Instagram. मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और वैसे भी अगर आप मेरे को Shweta Mittal two eight zero eight से सर्च करेंगे तो मैं आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी। So please follow me on Instagram and Facebook. So मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye guys, love you and take care, bye.